दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Geography के टॉप 25 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बहुत बार पूछे जाते हैं। आप लोगों को ये वीडियो पूरा एंड तक देखना है और इसको एज अ टेस्ट लगाना है, यानी कि 25 में से कितने सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर ज़रूर बताना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना। दोस्तों, आपके लिए एक टेस्ट क्वेश्चन भी है, रेगुर किसका नाम है और इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। इसका जो सही उत्तर रहेगा मैं वो वीडियो के दौरान बता दूंगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारत का दक्षिणतम बिंदु कहाँ है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, दक्षिणतम बिंदु की अगर बात की गई है तो कन्याकुमारी हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं बात करूं इस प्रकार से तो भारत में आ, जो कन्याकुमारी है वो नीचे यहाँ पर पड़ता है, ठीक है ना। और वहीं पर दोस्तों इंदिरा कोल जो होता है वो जम्मू कश्मीर ऊपर की ओर पड़ता है। ये आपको दोनों ही नोट कर लेने हैं, ठीक है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, कश्मीर घाटी स्थित है। राइट आंसर दोस्तों रहेगा पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत श्रेणियों के मध्य, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का सही उत्तर। तो ये आपको याद रखना है। भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार है। दोस्तों राइट आंसर रहेगा तट से 12 समुद्री मील तक। देखिए, मैं जो इस वीडियो में आपको क्वेश्चंस कवर कराऊंगा या फिर किसी में भी कवर कराता हूँ, बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होते हैं। अगर आप ये सारी वीडियोस देखें, अभी मैं जैसे Geography की चार से पाँच वीडियो रिकॉर्ड कर चुका हूँ अभी, और वो धीरे धीरे आपको मिल जाएगी, इसी मंथ में मिल जाएगी मतलब सारी। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगी। पूरी पूरी वीडियो को देखा करें, इसके अच्छे अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, उनके आंसर देने की कोशिश किया करें, ठीक है। राइट आंसर बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, हरित क्रांति से गहरा संबंध है। बिल्कुल सही आंसर है डॉक्टर स्वामीनाथन का, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? देखिए खरीफ फसल जो प्रमुख फसलें हैं मैं बता देता हूँ एक बार आपको। चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, तिल, राई, है ना, मूंगफली, कपास, जूट, गन्ना, तंबाकू, सोयाबीन, ये सभी क्या है, खरीफ फसलें हैं। अगर मैं वहीं पर रबी प्रमुख फसलों की बात करूं तो वो है गेहूं, चना, जौ, मटर, मसूर और सरसों, अलसी, ये सभी है रबी फसलें। तो अब इनमें से पूछा खरीफ फसल नहीं है तो राइट आंसर इज चना हो जाएगा।
राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। ठीक है जी। अच्छा, इसी प्रकार से मैंने एक मास्टर PDF बनाई है दोस्तों, और मास्टर PDF के अंदर मैंने हिस्ट्री भी कवर कर दी, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, यानी कि ऑल सब्जेक्ट को कवर किया है बहुत ही बारीकी से, अच्छे ढंग से, जिससे कि बच्चा पढ़े तो उसका पूरा सिलेबस कवर हो जाए। इसमें मैंने 6000 क्वेश्चन आंसर्स तो ये सारे कवर किए हैं इन सब्जेक्ट के, और दोस्तों दो हज़ार पच्चीस सौ के करीब मैंने कवर किए हैं करंट अफेयर और स्टैटिक जीके, यानी कि इसमें टोटल मिलेंगे 8000 क्वेश्चन आंसर्स, जिसकी कॉस्ट पाँच सौ रुपये से घटा करके मैंने 170 रखी है। देखिए 170 वन टाइम पेमेंट रहेगा, यानी कि एक बार पेमेंट करना है और PDF आप पूरी लाइफ टाइम के लिए रख सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं, जैसा आप चाहें वैसा पढ़ सकते हैं। और प्यारे दोस्तों, इस PDF को लेने के दो मेथड हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से परचेज कर सकते हैं, या डायरेक्टली आप हमसे बारकोड ले सकते हैं, यानी कि eight double zero six zero one double six two six पर एक मैसेज करना कि सर मास्टर PDF लेनी है, हम आपको एक बारकोड भेजेंगे, आप डायरेक्टली वहां से PDF को परचेज कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और व्हाट्सअप नंबर हमारा हर एक स्लाइड में लिखा हुआ मिलेगा। छठा क्वेश्चन है दोस्तों, बांग्लादेश की सीमा से लगे भारत के राज्य हैं, तो राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, मेघालय, असम, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, यानी कि छठे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों, ये आपको याद रखना है। सातवां क्वेश्चन है, डुरंड लाइन किसके साथ भारत की सीमा निर्धारित करती थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा दोस्तों। सातवें क्वेश्चन का जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा आपका अफगानिस्तान, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है भाई। चलिए आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? तो ये अगर बात की जाए दोस्तों नवीनतम पर्वत श्रेणी की, तो आंसर बताइए। ये तो शायद मैंने अभी आपको चार पाँच दिन पहले भी ये क्वेश्चन कवर कराया था। राइट आंसर इज हिमालय श्रेणी, यानी कि आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हिमालय पर्वत श्रेणियां निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? ध्यान दीजिएगा किस राज्य का हिस्सा नहीं है, इन चारों में से आपको एक ऑप्शन चूज करना है, तो जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों। राइट आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश का, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों दसवां क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व के देशों का सही क्रम क्या है? देखिए सेशन अच्छा लगे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना, और अगर आप चाहते हैं कि Geography, पॉलिटी या हिस्ट्री या किसी भी सब्जेक्ट की आप साइंस की टॉपिक वाइज सारी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपको केवल इतना सा काम करना है, यूट्यूब पर सर्च करना Only Top Study, और अगर आपको देखनी है अभी Geography की तो आप Geography ऐड कर देना, Only Top Study Geography playlist या फिर only top study history playlist या Only Top Study आपको पॉलिटी प्लेलिस्ट, इस तरीके से, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना अगर आप सर्च करना नहीं चाहते हैं, पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है, चैनल पे जा करके भी। तो दसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व के देशों के सही क्रम है, ठीक है, इस पहले नंबर पर रूस आ जाएगा, फिर कनाडा, फिर अमेरिका, फिर चीन। राइट आंसर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अगर मैं वैसे दोस्तों बात करूं, आ, ये तो क्षेत्रफल की बात हो गई, रूस, कनाडा, अमेरिका, चीन, फिर उसके बाद ब्राज़ील आ जाता है, ऑस्ट्रेलिया, और सातवें नंबर पर अपना भारत है, है ना। अब जनसंख्या के हिसाब से अगर बात की जाए तो अभी तो चाइना है, वैसे भारत जैसे हमारे देश में जन जनगणना हो जाएगी दोस्तों, भारत पहले स्थान पर आ जाएगा। तो चीन, Bharat, America, Indonesia, Pakistan, Brazil, इस प्रकार से दोस्तों जनसंख्या के हिसाब से रहेगा, तो ये भी नोट कर सकते हैं। चलिए ग्यारहवा क्वेश्चन है, राम सेतु शुरू होती है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएगा। तो ये होती है दोस्तों धनुषकोडी से, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रवाल द्वीप है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा लक्षद्वीप, यानी कि बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है। दोस्तों पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है जम्मू एवं कश्मीर में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर बी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? दोस्तों निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? अरावली, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है दोस्तों सतपुड़ा श्रेणियां, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा। पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर यह आपको याद रखना है। सोलहवां क्वेश्चन है, नंदा देवी स्थित है। नंदा देवी स्थित है दोस्तों उत्तराखंड में, यानी कि सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी से है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा बेरन द्वीप, यानी कि सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, दस डिग्री चैनल पृथक करता है।
तो दोस्तों 10 डिग्री चैनल पृथक करता है अंडमान को निकोबार द्वीप से, यानी कि अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, देश के किस प्रदेश में सबसे अधिक जिले हैं? दोस्तों देश के किस प्रदेश में सबसे अधिक जिले हैं? तो राइट आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश में। तो राइट आंसर बी हो जाएगा उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अच्छा, टोटल कितने जिले हैं दोस्तों? 75, ये भी नोट कर लेना। बीसवां क्वेश्चन है, सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां नदियां हैं। तो बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गंगा और ब्रह्मपुत्र, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, यह आपको याद रखना है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान है। दोस्तों राइट आंसर रहेगा भारत में सबसे कम वर्षा होती है लेह में। इक्कीसवें का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। बाईसवां क्वेश्चन है, रेगुर किसका नाम है? ये स्टार्टिंग में मैंने आपसे टेस्ट क्वेश्चन पूछा था, तो राइट आंसर रहेगा काली मिट्टी का। बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तेईसवां क्वेश्चन है, गोविंद वल्लभ सागर स्थित है। दोस्तों गोविंद वल्लभ सागर स्थित है कहाँ पर? राइट आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश। तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। चौबीसवां क्वेश्चन है, एगमार्क है, तो राइट आंसर रहेगा गुणवत्ता गारंटी की मोहर। चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? तो right answer is doctor Verghese Kurien, यानी कि पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। मेरे प्यारे दोस्तों 25 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। हरित क्रांति से गहरा संबंध है किसका, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, तो इसका भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। साथ ही साथ Only Top Study App को भी डाउनलोड कर लीजिए, यहाँ पर आपको 5 स्टार की रेटिंग कर रहे हैं। अभी तो यहाँ पर फ्री PDF मिल रही है, बट हम प्लानिंग कर रहे हैं कुछ लाइव क्लासेस लेके आने की भी।
अब देखिए 6000 क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, इस मास्टर PDF के अंदर मैंने इसी प्रकार से 6000 क्वेश्चन आंसर्स अलग-अलग सब्जेक्ट के कवर किए हैं, बहुत ही बारीकी से, बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन आंसर्स जो कि एग्जाम ओरिएंटेड हैं। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस PDF को परचेज करके आप पढ़ सकते हैं, कंप्लीट कवर कर सकते हैं। इसमें अभी दो फ्री PDF है, यानी कि इसमें आपको मिलेंगे 8000 से ज़्यादा क्वेश्चन आंसर्स और ये सभी सब्जेक्ट के दोस्तों आपके क्वेश्चन आंसर्स कवर हो जाएंगे। मात्र वन सेवेंटी रुपीज़ में ये PDF लाइफ टाइम के लिए आप ले सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर मैसेज करना कि सर हमें मास्टर PDF लेनी है, तो आपको मास्टर PDF के लिए सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से भी परचेज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।